Cyclone Biparjoy की वजह से मुंबई से लेकर गुजरात तक समंदर में तेज लहरें उठ रही है। पूरे देश में इस बिपरजोई की चर्चा हो रही है। गुजरात के ज्यादातर इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। लोगों को समुद्री इलाकों से दूर रहने की सलाह दी गई थी। ये तूफान इतना ज्यादा खतरनाक था कि इसके चपेट में आने वाले कई घर तबाह हो गए। मछुआरे और जहाज को भी तट पर वापस आने की सलाह दी गई थी, लेकिन इनमें से एक जहाज ऐसा था जो वापस तट पर नहीं आ पाया था और तूफान की चपेट में आने के बाद इस जहाज का कुछ ऐसा हाल हुआ। इस जहाज से एक व्यक्ति पहले ही नीचे गिर चुका था, लेकिन तूफान की चपेट में आने से यह पूरा जहाज पानी में पलट गया। ऐसे ही कई घटना हमें देखने को मिली, जिसे आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं। कई बड़े बड़े पेड़ इस तूफान की चपेट में आकर गिर गए जो कई साल पुराने थे। तूफान के दौरान लगातार तेज हवाएं चली और अभी तक लगातार बारिश हो रही है। गुजरात के कई इलाके प्रभावित हो चुके हैं। लोगों को अपने घर छोड़कर दूसरे जगह पर जाना पड़ा। मौसम विभाग के अनुसार ये अरब सागर का पहले चक्रवाती तूफान है। इस तूफान से कई लोग प्रभावित हो चुके हैं। अब तक 600 से भी ज्यादा पेड़ गिर चुके हैं और लगभग 1000 गांव में लाइट बंद कर दी गई है, क्योंकि इस तूफान में कई सारे बिजली के खंभे भी गिर गए हैं। कई शहरों और गांवों में तो कमर तक पानी भर चुका है। कई लोग घायल भी हो चुके हैं और कई लोगों की जान भी चली गई है। कई इलाके प्रभावित हो चुके हैं, कई सड़कें बंद है, यहाँ तक कि ब्रिजों में भी पानी भर चुका है। ब्रिजों में जाने वाले कई तरह के लोग इस रास्ते में फंस चुके हैं। मतलब कि अरब सागर में ऐसे बहुत कम तूफान देखने को मिलते हैं। अरब सागर से तुलना करें तो पंजाब की खाड़ी में इससे ज्यादा तूफान आते हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि सागर जब गर्म होता है तो उससे तीव्रता वाले चक्रवात पैदा होते हैं और तूफान आने का मेन कारण ग्लोबल वार्मिंग को बताया जा रहा है। दरअसल ग्रीन हाउस गैसों के कारण बढ़ने वाली गर्मी को तिरानवे परसेंट समंदर सोख लेता है, जिसकी वजह से समुद्र का तापमान भी हर साल बढ़ता जाता है। इसी वजह से समुद्र में भी चक्रवाती तूफान उठते हैं। इस साइक्लोन का नाम बिपरजोई है और इसका नाम बांग्लादेश ने रखा है। बांग्लादेश में बिपरजोई का मतलब आपदा होता है और इसीलिए इस तूफान का नाम भी बिपरजोई रखा गया है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी हम आपको इस तूफान के बारे में अपडेट देते रहेंगे। तो अगर आप आगे की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।